जय हिंद स्टूडेंट्स, मैं हूं रवि कुमार सक्सेना, आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल number1classes में आपका स्वागत है। आज हम अप्लाइड फिजिक्स वन में जिस तरह से लगातार हम वेक्टर के ऊपर वीडियो लेक्चर देते आ रहे हैं, सो आज एक खास टॉपिक के ऊपर हम चर्चा करने जा रहे हैं। सो देखिए, vectoraddition. सो वेक्टर को किस तरह से जोड़ा जा सकता है। अगर हम बात करें तो वेक्टर का डिफिनीशन जिस तरह से हमने आपको बताया था, वेक्टर उसको बोलते हैं जिसके पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। सो वेक्टर का एडिशन हम स्केलर के एडिशन जैसा नहीं कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर हमने आपको बोला कि आपके पास जो है पाँच के जी चावल है और एक और व्यक्ति के पास पाँच के जी चावल है, दोनों को जोड़ दीजिए तो आप दोनों को जोड़कर बोलिएगा कि दस के जी चावल हो गया, तो ये जो है स्केलर का एडिशन हो गया। मान लीजिए मेरे पास पाँच मैंगो है, आपके पास छः मैंगो है, दोनों को जोड़ दिए तो इलेवन मैंगो हो गया, तो ये जो है स्केलर एडिशन हुआ। लेकिन वेक्टर का एडिशन उस तरह से नॉर्मल एडिशन नहीं होता है। जिस तरह से जो है हम नॉर्मल जो है किसी भी क्वांटिटी को जोड़ देते हैं स्केलर में, उस तरह से वेक्टर के एडिशन को हम नहीं कर सकते हैं। सो, क्यों नहीं कर सकते हैं, जैसे कि आप रीजन देखिएगा। मान लीजिए अगर हमने आपसे बोला कि जो है आप ए पॉइंट पर थे, आपने जो है ए से जो है बी तक गया जिसका डिस्टेंस जो है तीन मीटर था, ठीक है। फिर बी से जो है आपने जो है ऊपर की ओर गया, उसका डिस्टेंस जो है आठ मीटर था। अब हमने बोला कि आप जो है हमको ये बतलाइए कि आपने जो है टोटल कितना जो है आपने दूरी को तय किया, तो आप जो है डायरेक्ट इसको नहीं बोल सकते हैं आठ और तीन ग्यारह। अगर आप इस तरह से बोलिएगा आठ और तीन ग्यारह तो ये जो है आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि vectoraddition में जो है आप जो है स्केलर के एडिशन जैसा नॉर्मल जो है आप इसको जोड़कर नहीं बता सकते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, ये जो है गया इधर, ठीक है, इधर गया छः मीटर, फिर जो है इधर आ गया पाँच मीटर, ठीक है। अब जो है हम आपसे पूछे कि टोटल जो है कितना दूर वो ट्रेवल किया, तो यहाँ पर जो है आपको जो है मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी दिया हुआ है, तो आप जो है डायरेक्टली उसको ऐड नहीं कर सकते हैं। यानी कि आप जो है सीधा सीधी ये समझिए कि वेक्टर को जिस तरह से हम स्केलर को जोड़ते हैं वैसा जो है एडिशन नहीं होता है। तो अब आपके मन में सवाल उठता होगा कि कैसा एडिशन होगा सर, क्योंकि आपने बोला कि स्केलर के जैसा जो है हम इसको नहीं जोड़ सकते हैं, तो आखिर इसको जोड़ने के लिए क्या जो है नियम लाया जाएगा। तो उसी को जो है आज हम बताने आए हैं, यानी कि law of vector addition. देखिए law of vector addition, मेरे साथ जो है हेडिंग डालिएगा, Law of vector addition. अब जो है कुछ जो है रूल्स हैं, कुछ जो है लॉ हैं, ठीक है। मान लीजिए मेरे देश को चलाने के लिए जो है कुछ कानून की ज़रूरत होती है, तो उसी तरह से वेक्टर को जोड़ने के लिए कुछ जो है लॉ है। सो, पहला लॉ का नाम है triangle law of vector addition, ठीक है। बारी बारी से हम सभी लॉ के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सो, आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करने जा रहे हैं triangle law of vector addition. So मेरे साथ हेडिंग डालिएगा, triangle law of vector addition, triangle law of vector addition. अब देखिए ये triangle law of vector addition क्या होता है मेरे प्रिय छात्रों, ठीक है। My dear students, what is triangle law of vector addition? So triangle law of vector addition में हम केवल और केवल दो वेक्टर को जोड़ सकते हैं। ध्यान रहेगा मेरे प्रिय छात्रों, triangle law of vector addition में केवल और केवल मात्र हम दो वेक्टर को जोड़ सकते हैं। मान लीजिए आपके पास जो है एक वेक्टर है, ठीक है, इस वेक्टर का नाम है ए वेक्टर और एक और वेक्टर है जिसका नाम है आपके पास बी वेक्टर, ठीक है। और ये दोनों को जो है जोड़ना है तो हम जो है इसका रिजल्टेंट इस तरह से लिख सकते हैं, यानी कि resultant equal to vector A plus vector B. तो इसको जो है, इसको जोड़ने के लिए जिस लॉ का हम यूज करने जा रहे हैं उसका नाम है triangle law of vector addition. So triangle law of vector addition क्या कहता है, सबसे पहले हम स्टेटमेंट के देखेंगे, उसके बाद जो है हम आपको इसको समझाने की कोशिश करेंगे। सो, मेरे साथ जो है आप स्टेटमेंट को लिखिएगा triangle law of vector addition का। सो, स्टेटमेंट कहता है if two vectors, if two vectors represented by, represented by two side of the triangle, two sides of the triangle taken in same order, taken in same order, taken in same order, then, then the resultant, then the resultant is given by, given by third side of the triangle, third side of the triangle taken in opposite direction, taken in opposite direction.
देखिए ध्यान से समझिएगा my dear students. So triangle law of vector addition क्या कहता है, if two vectors are represented by two side of a triangle taken in same order, then the resultant is given by third side of the triangle taken in opposite order. ध्यान से समझिएगा, मान लीजिए मेरे पास एक वेक्टर ए है, ठीक है, वेक्टर ए है और एक और वेक्टर है वेक्टर बी, ठीक है। अब ये दोनों को हमें जोड़ना है, ये दोनों को हमें जोड़ना है। तो ट्रायंगल लॉ कहता है कि अगर दो वेक्टर है उसको अगर हम दो साइड जो है ट्रायंगल के दो साइड से अगर हम रिप्रेजेंट करें और दोनों को सेम ऑर्डर में लें तो जो थर्ड साइड होगा वो जो है रिजल्टेंट को शो करेगा और वो जो है अपोजिट डायरेक्शन में होगा। तो यहाँ पर जो है दो वेक्टर है, मान लीजिए पहला वेक्टर को हमने जो है इस, इस डायरेक्शन में लिया ए वेक्टर, ठीक है, और दूसरा को जो है हमने इस तरह से लिया तो ये हो गया आपका बी वेक्टर। तो यहाँ पर कह रहा है कि ये दोनों जो है जुटा हुआ रहेगा। यहाँ पर कह रहा है कि if two vectors represented by two side of a triangle taken in same order, तो हमने जो है दो वेक्टर को यहाँ पर जो है ट्रायंगल से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं और दोनों को जो है सेम ऑर्डर में ले रहे हैं, तो जो रिजल्टेंट होगा वो जो है थर्ड साइड का होगा और जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा। तो यानी कि ये ट्रायंगल बनाने में इस तरह से बनेगा, तो ये जो है आपका रिजल्टेंट को शो करेगा, ठीक है, ये रिजल्टेंट को शो करता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है, तो दो को जो साइड है हमने जो है, आ, सेम ऑर्डर में लिया, सेम ऑर्डर में लिया, तो जो हमारा जो रिजल्टेंट होगा वो जो है अपोजिट डायरेक्शन में होगा, यानी कि अपोजिट ऑर्डर में होगा, और वो जो है आपका जो थर्ड साइड होगा वो रिजल्टेंट को शो करेगा। सो ये जो है आपका triangle law of vector addition है। तो इस लॉ को जो है हम जो है इस लॉ के द्वारा आपको जो है जो रिजल्टेंट होगा, रिजल्टेंट कहने का मतलब आपका जो, अ, जैसे कि मान लीजिए पाँच है, ठीक है, और ये दो है, तो इसको जोड़ने पर कितना आएगा, तो सात आ गया। तो यहाँ पर सात क्या हो गया, रिजल्टेंट हो गया, सात क्या हो गया, रिजल्टेंट हो गया। उसी तरह से जब हम इसको और इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पर रिजल्टेंट कहने का मतलब, यहाँ पर रिजल्टेंट कहने का मतलब ए वेक्टर को और बी वेक्टर को हम जब जोड़ेंगे तो वो हो गया आपका रिजल्टेंट। सो रिजल्टेंट के लिए जो है एक फार्मूला है, रिजल्टेंट के लिए क्या है, फार्मूला है। उस फार्मूला को जो है आप याद कर लीजिएगा, याद करने की जरूरत नहीं, आप समझ लीजिए, ठीक है। सो रिजल्टेंट का फार्मूला होता है आर स्क्वायर इक्वल टू आपका हो गया A square, vector A square plus vector B square plus two A B, two A B cos theta, two A B cos theta. अगर हम इसको लिखना चाहें, अगर हम आर का भी कहना चाहें, vector R equal to root under हम चढ़ा देंगे ए स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर plus two A B, ठीक है, two A B cos theta. ये जो है आपका रिजल्टेंट का फार्मूला हो गया। अभी जो है ये फार्मूला किस तरह से आता है ये जो है हम डिराइव करके आपको बताएंगे, क्योंकि एग्जाम में आपको रटने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर जो है आपको समझने की जरूरत है। सो इस फार्मूला को जो है आप लिख, ये जो है स्टेटमेंट को आप लिख लीजिए, उस, उसके बाद हम आपको ये बतलाएंगे कि ये रिजल्टेंट का फार्मूला किस तरह से डिराइव करना है। और हमें जो है हम आपको ये भी बताएंगे कि थीटा का वैल्यू, अर्थात यहाँ पर मान लीजिए अगर अल्फा होगा तो किस तरह से जो है इसको हम डिराइव करेंगे। चलिए हम आपको जो है बताते हैं। सबसे पहले आप स्टेटमेंट को लिख लीजिए। चलिए सो इसको हम इरेज करते हैं और हम आपको बताते हैं कि किस तरह से हम मैग्नीट्यूड निकालेंगे रिजल्टेंट का। सो काफ़ी आसान है, आपको हम इस तरह से समझाएंगे कि आपको जो है भूलिएगा नहीं और एग्जाम में जो है आप अच्छा, अच्छी रीति से जो है इसको बना दीजिएगा, ठीक है। सो मेरे साथ जो है हेडिंग डालिएगा, मैग्नीट्यूड। सबसे पहले मैग्नीट्यूड निकालेंगे, अर्थात जो हमने फार्मूला लिखा था मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट, ठीक है। उसके बाद जो हम डायरेक्शन को बताएंगे। सो रिजल्टेंट का जो है मैग्नीट्यूड क्या होगा, जो हमने फार्मूला को लिखा था वो किस तरह से डिराइव किया जाएगा। सो, सबसे पहले जो है हम डायग्राम को बनाते हैं। मान लीजिए आपके पास एक वेक्टर ए है जिसको हम जोड़ने जा रहे हैं, ठीक है, और एक और वेक्टर है, ये जो है आपका वेक्टर बी है, ठीक है, और इसका जो रिजल्टेंट होगा ये इस तरह से होगा, ये जो है आपका रिजल्टेंट है आर, ठीक है। सो इसको डिराइव करने के लिए हम जो है क्या करते हैं, यहाँ पर जो है आ, हम जो है परपेंडिकुलर डालते हैं। ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर हम परपेंडिकुलर डालेंगे। सो ये जो है हम परपेंडिकुलर लेते हैं यहाँ से, ठीक है। सो हमने जो है एक परपेंडिकुलर लाइन खींचा, ठीक है, ये जो है परपेंडिकुलर ये इस तरह से आपका था, ठीक है, ये इस तरह से सट रहा है। सो परपेंडिकुलर लिए। अब देखिए यहाँ पर जो है थीटा क्या होगा, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा मेरे प्रिय छात्रों, जब कभी भी दो वेक्टर, जब कभी भी दो वेक्टर टेल टू टेल अगर जुटे, ठीक है, टेल टू टेल अगर जो है जुटेगा, अर्थात टेल टू टेल कहने का मतलब मान लीजिए वेक्टर हो गया, ठीक है, अब इसका डायरेक्शन जो है ये आपका क्या हो गया, हेड हो गया, ठीक है, और ये क्या हो गया आपका टेल हो गया, ठीक है, ये आपका टेल हो गया। सो जब मान लीजिए दो वेक्टर है, ठीक है, एक और वेक्टर है ये, ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका टेल हो गया और ये क्या हो गया हेड हो गया। तो जब कभी भी टेल टू टेल जुटेगा, ठीक है, मान लीजिए जैसे देखिए ये मान लीजिए वेक्टर हो गया और एक और ये वेक्टर हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर जो ज्वाइंट हो रहा है किस तरह से हो रहा है, ये जो है टेल टू टेल हो रहा है। तो जब कभी भी टेल टू टेल जुटे तो थीटा जो है इनसाइड में होगा, थीटा कहाँ होगा, इनसाइड में होगा, ठीक है, तो यहाँ पर थीटा कहाँ होगा, इनसाइड में होगा। उसी तरह से जब कभी भी हेड टू हेड भी जुटेगा, ठीक है, जब कभी भी हेड टू हेड जुटेगा तो हमेशा जो है थीटा जो है इनसाइड में ही होगा, इनसाइड में ही होगा। जैसे कि मान लीजिए आप जो है इसी को मान लीजिए, ठीक है, ये जो है आपका हेड है और इस तरह से जो है दो वेक्टर को जोड़ा जा रहा है, तो यहाँ पर थीटा अंदर में होगा। लेकिन अगर जो है उल्टा रहे, ठीक है, ध्यान से समझिएगा मेरे प्रिय छात्रों, अगर जो है उल्टा रहेगा तो थीटा जो है बाहर होगा। अगर हेड टू टेल रहे, जैसे टेल टू हेड रहे, टेल टू हेड रहे या हेड टू टेल रहे, दोनों तो एक ही बात है, ठीक है, हेड टू टेल रहे, तो इस केस में जो हम लोग का जो थीटा होगा वो थीटा जो है आउटसाइड में होगा, यानी कि कहाँ होगा, बाहर होगा, ठीक है। ये स्टेटमेंट को याद रखिएगा, ये बहुत आपको काम देगा, ठीक है। ये जो है हम आपको इंपॉर्टेंट चीज़ जो है हम आपको बता रहे हैं, ये आपको बहुत काम देगा। सो जब कभी भी टेल टू टेल का जो है मतलब मिलन होता है, कि जब मान लीजिए जो वेक्टर को जोड़ रहे हैं टेल टू टेल जुड़ेगा तो थीटा जो है अंदर होगा, यानी कि जो एंगल होगा अंदर होगा, हेड टू हेड में भी अंदर होगा। लेकिन अगर टेल टू हेड रहे या हेड टू टेल रहे तो थीटा जो है आउटसाइड में होगा। ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए इससे जो है आपको क्या हम ब-, समझाना चाहते थे। इस डायग्राम को जो है थोड़ा सा हम और बड़ा बनाते हैं ताकि आपको जो है और अच्छी से अच्छी रीति से समझ में आ जाए, ठीक है। मान लीजिए आपके पास जो है एक वेक्टर है ए, ठीक है, वेक्टर ए, और ये आपका हो गया वेक्टर बी, ठीक है, ये वेक्टर बी, और ये आपका जो है रिजल्टेंट हो गया, ठीक है, ये आपका रिजल्टेंट हो गया। सो ये आपका रिजल्टेंट हो गया। सो यहाँ पर जो है देखिएगा, यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो हम परपेंडिकुलर डालते हैं, ठीक है, क्योंकि हमको यहाँ पर क्या करते हैं, परपेंडिकुलर डालते हैं। सो यहाँ पर हमने जो है परपेंडिकुलर डाला। अब जो है हम इस कुछ पॉइंट का नाम देते हैं, मान लीजिए इसका एम हो गया, इसका जो है एन हो गया, इसका नाम ओ हो गया, यहाँ पी हो गया, ठीक है। सो आप ध्यान से समझिएगा, अगर हम पूछें, ठीक है, अगर हम पूछें कि ट्रायंगल, ठीक है, यहाँ पर जो ट्रायंगल आपका बन रहा है इस तरह का ट्रायंगल एन ओ पी में, ठीक है, ट्रायंगल एन ओ पी में, ठीक है, एन ओ पी में यहाँ पर जो है आपका वैल्यू क्या होगा, इसका वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये बन रहा है आपका परपेंडिकुलर है, ठीक है, ऐसा हमने परपेंडिकुलर डाला, ठीक है। आप जो है डायग्राम को अच्छी रीति से बनाएगा तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पर परपेंडिकुलर डाला तो यहाँ पर जो है साइन थीटा का फार्मूला लग जाएगा, तो sine theta equal to P by H होता है, ठीक है, पी बाई एच होता है। मान लीजिए यहाँ पर हम एक्स मान लेते हैं इस वैल्यू को, यहाँ पर मान लीजिए हम वाई मान लिए, इसको हम एक्स मान लिए। अगर हम पूछे कि वाई का वैल्यू क्या होगा, ठीक है, इस वाई का वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ पर sine theta equal to P by H होता है। So sine theta equal to, ठीक है, सो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, ये जो है यहाँ पर टेल है, सॉरी हेड है और इसका टेल है, तो यहाँ पर थीटा कहाँ बनेगा, सो बाहर में बनेगा। थीटा कहाँ बनेगा, बाहर में बनेगा, ठीक है, क्योंकि इसका टेल है इसका हेड है, तो थीटा बाहर में बनेगा। हम पूछे कि sine theta equal to P by H, सो परपेंडिकुलर यहाँ पर क्या है, y, तो sine theta equal to y by h, h का मतलब हाइपोटेनस, सो एच का वैल्यू क्या दिया हुआ है, b दिया हुआ है, यानी कि ये वेक्टर b हो गया। सो यहाँ से y का वैल्यू क्या आ गया, तो b sine theta आ गया, ठीक है, y equal to b sine theta आ गया। सो इसको हम क्या लिखेंगे, y equal to b sine theta, यहाँ पर जो है y equal to b sine theta, ठीक है। अब देखिए उसी तरह से अगर हम पूछें कि x का वैल्यू क्या होगा, OP का वैल्यू यानी कि x, ठीक है, x equal to OP equal to what. So यहाँ पर cos का फार्मूला लगेगा, तो cos theta equal to क्या होता है, cos theta equal to b by h, ठीक है। सो cos theta यानी कि बेस, बेस क्या है, तो x और डिवाइड बाई h के जगह पर b है, यानी कि x equal to b cos theta हो जाएगा। सो यहाँ पर जो है x का वैल्यू क्या हो जाएगा, सो b cos theta हो जाएगा, ठीक है, b cos theta हो जाएगा। अगर हम पूछें कि MP का वैल्यू क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू क्या होगा, तो MP का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो A vector A plus B cos theta हो जाएगा, vector A plus B cos theta हो जाएगा, क्योंकि हम दोनों को जोड़ देंगे ना, M O plus O P, तो A है और प्लस बी कॉस थीटा हो जाएगा, कोई डॉट है नहीं। अब जो है हम फार्मूला को डिराइव करते हैं, अर्थात मैग्नीट्यूड हम निकालने की कोशिश करेंगे। सो देखिए मैग्नीट्यूड क्या होगा, रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड क्या होगा। सो ये जो रिजल्टेंट हमने लिखा है आर, इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा। सो यहाँ पर देखिए हम एक ट्रायंगल को लेते हैं, बड़ा ट्रायंगल, अर्थात ये जो आपका बड़ा ट्रायंगल है एन एम, और ये जो है आपका ट्रायंगल बन रहा है, ये ट्रायंगल को हम लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर डायरेक्शन जो है आप याद रखिएगा। सो ट्रायंगल आपका इस तरह से बन रहा है, ठीक है, ट्रायंगल एम एन पी, ठीक है, ट्रायंगल एम एन पी में लेते हैं। सो एम एन पी में देखिएगा, यहाँ पर जो है आपका एम एन पी में अगर हम पूछें कि आर इक्वल टू क्या होगा, यहाँ पर जो है अगर हम पाइथागोरस जो है थ्योरम लगा दें, अर्थात एम एन का स्क्वायर, ठीक है, एम एन का स्क्वायर इक्वल टू आपका हो जाएगा एम पी का स्क्वायर, एम पी का स्क्वायर प्लस पी एन का स्क्वायर, पी एन का स्क्वायर। यहाँ पर जो है पाइथागोरस थ्योरम लगा रहे हैं, क्योंकि जो है राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। सो एम एन अर्थात यहाँ पर जो है ये आपका कर्ण है, ठीक है, यह हाइपोटेनस है, इसका स्क्वायर प्लस एम पी को और ये, ये दोनों जुड़ जाएगा, ठीक है। सो एम एन के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, सो आर का स्क्वायर हम लिख सकते हैं equal to M P. So M P का वैल्यू क्या है, तो A plus B cos theta, यानी कि A plus B cos theta, ठीक है, का स्क्वायर हो जाएगा, plus P N, P N का मतलब क्या है, सो पी एन का वैल्यू है B, B sine theta, so यहाँ पर हो जाएगा बी साइन थीटा का स्क्वायर। चलिए इसको जो है हम तोड़ेंगे, आर का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, आर का square equal to A plus B का होल स्क्वायर का होता है तो ए स्क्वायर, यानी कि ए स्क्वायर हो गया plus B square cos square theta हो गया, B square cos square theta plus two A B यानी कि टू A vector plus B cos theta, two A B हो गया, ठीक है, टू ए बी हो गया। अब उसके बाद इसको करेंगे तो बी स्क्वायर कॉस यानी कि साइन है, सॉरी, तो साइन स्क्वायर थीटा हो गया। अब देखिए यहाँ पर जो है आपका हो गया ए स्क्वायर, यहाँ पर जो है बी स्क्वायर साइन थीटा है और यहाँ पर बी स्क्वायर साइन थीटा है, तो दोनों में जो है बी स्क्वायर कॉमन हो सकता है, यानी कि A square plus B square को कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बच गया cos square theta plus sine square theta बच जाएगा, ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा बच जाएगा, यहाँ से दोनों से कॉमन ले लिए, प्लस में ये वाला बच गया तो यहाँ पर लिख देंगे two A B, two A B cos theta, two A B cos theta. So sine square theta plus cos square theta one होता है, तो यहाँ पर वैल्यू जो है वन हो जाएगा, यानी कि R square equal to A square plus B square plus, ठीक है, A square plus B square plus two A B और कॉस थीटा हो जाएगा, two A B cos theta हो जाएगा। सो यहाँ से जो है अगर हम पूछें कि आर इक्वल टू क्या होगा, क्योंकि स्क्वायर में है तो रूट अंडर चढ़ जाएगा, सो आर इक्वल टू यानी vector R equal to root under A square, ठीक है, plus B square plus two A B cos theta हो जाएगा, two A B cos theta हो जाएगा। ये जो है आपका मैग्नीट्यूड जो है आपका निकल गया रिजल्टेंट का। सो ये जो है इस तरह से जो है आपका मैग्नीट्यूड निकल गया रिजल्टेंट का। अगर हम बात करें कि डायरेक्शन क्या होगा, डायरेक्शन का क्या होगा, तो डायरेक्शन जो है यहाँ पर मान लीजिए ये आपका रिजल्टेंट है, ठीक है, ए आर रिजल्टेंट है। अब इसका डायरेक्शन क्या होगा, तो मान लीजिए यहाँ पर हम एंगल ले लिए अल्फा, ठीक है। सो इसका डायरेक्शन क्या होगा, तो यहाँ से अगर हम आप जो है लिख लीजिए, उसके बाद हम इरेज करते हैं। तो यहाँ से अगर हम इरेज करना, इरेज करके हम आपको बताना चाहें कि डायरेक्शन क्या होगा, तो डायरेक्शन जो है यहाँ से आपको साफ दिख रहा है, ठीक है। अगर हम बोले कि यहाँ पर अल्फा है, तो अगर हम टेन, टेन अल्फा का अगर फार्मूला लगा दें तो टेन थीटा का फार्मूला होता है पी बाई बी। सो यहाँ पर पी क्या है, तो यानी कि पी जो है परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर जो है बी साइन थीटा है। So B sine theta divided by P by B, यानी बी क्या है, बेस क्या है, एम पी है। सो एम पी जो है ए प्लस, यानी कि A plus B cos theta है, बी कॉस थीटा है। सो ये जो है आपका डायरेक्शन हो गया रिजल्टेंट का, रिजल्टेंट का डायरेक्शन हो गया। सो हमने बताया कि law of vector addition में पहला लॉ जिसका नाम था triangle law of vector addition, ठीक है, triangle law of vector addition. So triangle law of vector addition का रिजल्टेंट का फार्मूला जिस तरह से हमने बताया, root under A square plus B square, ठीक है, plus two A B कॉस थीटा होता है, ठीक है। ये जो है आप याद रखिएगा। और इसका डायरेक्शन का, रिजल्टेंट का डायरेक्शन का formula tan alpha equal to B sine theta divided by A plus B cos theta, ये जो है आपका हो गया। और स्टेटमेंट भी हमने आपको बता दिया, समझा दिया। सो, अगले वीडियो लेक्चर में एक और लॉ के बारे में हम चर्चा करेंगे जिसका नाम है parallelogram law of vector addition. ध्यान से समझिएगा, सेकंड वीडियो लेक्चर जो कि होगा आपको parallelogram law of vector addition. So आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। अगले वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए हम विदा लेते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।